गर्मी का सीजन जल्द ही आने वाला है और गर्मी के सीजन में अगर हम अच्छी आमदनी लेना चाहते हैं तो हमें अभी यानी कि फरवरी के महीने से ही तैयारी करना होगी। हमें फरवरी के महीने में पता होना चाहिए कि गर्मी के सीजन में हमें किस फसल का अच्छा मंडी थोक भाव मिलेगा, ताकि हम फरवरी के इस महीने से ही उस फसल की तैयारी में लग जाए। वैसे गर्मी के सीजन में सब्जी वर्गीय फसलों का भाव अच्छा मिलता है और इन्हीं में से एक फसल है मिर्च की फसल। गर्मी के सीजन में मिर्च की खेती किस तरह से करें, जानेंगे इस वीडियो में आगे। नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे YouTube चैनल Creative Kisan में। हम इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे कि गर्मी के सीजन में मिर्च की खेती करने का सही तरीका क्या है, जिसके माध्यम से हम ना सिर्फ गर्मी के सीजन में बल्कि बरसात के सीजन तक मिर्च की फसल से उत्पादन ले सकते हैं। अब ये तरीका क्या है, जानेंगे इस वीडियो में आगे। तो बिना समय नष्ट किए आते हैं हमारे पहले पॉइंट पर। गर्मी के सीजन में मिर्च की नर्सरी लगाने का सही समय और तरीका क्या है। गर्मी के सीजन में मिर्च की फसल से उत्पादन लेने के लिए आप मिर्च की नर्सरी 15 फरवरी से 15 march के बीच में लगाएं। यह गर्मी के सीजन में मिर्च की नर्सरी लगाने का सबसे उपयुक्त समय है। आप प्रो ट्रे में कोकोपीट के माध्यम से मिर्च की नर्सरी तैयार करें। इसके लिए आप सबसे पहले प्रो ट्रे को कोकोपीट के मिश्रण से कुछ इस तरह से भर लें। फिर आधा इंच से भी कम होल करके इन होल के बीच में आप मिर्च के बीज को डाल दें। उसके बाद में ऊपर से कोकोपीट का मिश्रण डाल दें कुछ इस तरह से, जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं। बाद में इन प्रो ट्रे को आप किसी भी सुरक्षित स्थान पर जाकर रख दें और फिर इनके ऊपर टाट डालकर स्प्रे पंप की सहायता से आप इनको सिंचाई कर दें। पाँच से छह दिन के अंदर अंदर मिर्च के बीज का जर्मिनेशन हो जाएगा और 25 से 30 दिन के बाद में आप मिर्च के पौधों का ट्रांसप्लांट खेत में कर सकते हैं। अब सवाल आता है कि किस तरह से ट्रांसप्लांट करना है, तो इसके लिए आते हैं हमारे दूसरे पॉइंट पर। मिर्च के पौधों का ट्रांसप्लांट करने की उचित विधि क्या है। मिर्च के एक बेड से दूसरे बेड के बीच की दूरी आप तीन फीट रखें और एक पौधे से दूसरे पौधे के बीच की दूरी एक से डेढ़ फीट रख सकते हैं। आप मल्चिंग पेपर का उपयोग अवश्य करें। मिर्च की खेती में आप 25 माइक्रोन के मल्चिंग पेपर का उपयोग कर सकते हैं। गर्मी के सीजन में जब हम मिर्च के पौधों का ट्रांसप्लांट करते हैं तो हमारे 15 से 30 परसेंट मिर्च के पौधे डंपिंग की समस्या के कारण मर जाते हैं। अब ऐसा इसलिए होता है क्योंकि गर्मी के सीजन में मिट्टी के अंदर से जो गर्म हवाएं आती है, इन गर्म हवाओं के कारण हमें डंपिंग ऑफ की समस्या देखने को मिलती है, जिस कारण हमारे मिर्च के पौधे ट्रांसप्लांटिंग के बाद में मर जाते हैं।
अब जानते हैं कि इन्हें हम किस तरह से बचा सकते हैं। डंपिंग ऑफ की समस्या से बचने के लिए आप जिस खेत में मिर्च के पौधों का ट्रांसप्लांट करने वाले हैं, उस खेत में ट्रांसप्लांटिंग के एक वीक पहले एक दिन छोड़कर तीन बार सिंचाई करें। उदाहरण के लिए अगर आप पहली सिंचाई सोमवार को करते हैं तो दूसरी बार सिंचाई बुधवार को करें और तीसरी बार सिंचाई शुक्रवार को करें। इस तरह से जब आप मिर्च के पौधों का ट्रांसप्लांट करने के एक वीक पहले सिंचाई करते हैं तो मिट्टी में मौजूद गर्म हवाएं निकल जाएगी और हमारे मिर्च के पौधों की डंपिंग नहीं होगी। इस तरह से हमारे मिर्च के पौधे स्वस्थ रहेंगे और हमें किसी तरह के पौधों का नुकसान नहीं होगा। अब जानते हैं कि गर्मी के सीजन में मिर्च के पौधे के ऊपर कौन-कौन से रोग लगते हैं और इनके क्या उपाय। वैसे तो मिर्च की फसल के ऊपर कई सारे रोगों का अटैक देखने को मिलता है और अगर इन रोगों का हम समय पर निवारण नहीं करें तो इसका सीधा असर हमारे उत्पादन पर पड़ता है। मिर्च की फसल में कुछ रोग जो कि विशेषकर लगते हैं, जैसे early blight, late blight, leaf curl virus, mosaic virus और बैक्टीरियल इन्फेक्शन जैसे रोग लगते हैं। इन रोगों से हमारी फसल को बचाने के लिए आप एच एम ऑर्गेनिक की ओर से आने वाली दवा Virofin का उपयोग कर सकते हैं। Virofin का उपयोग किस तरह से करें अब वह जान। Virofin पूरी तरह से ऑर्गेनिक। Virofin बैक्टीरिया को मारती है और वायरस की ग्रोथ को रोकती है। वायरस जनित बीमारी से फसल की रक्षा करती है। Virofin का उपयोग आप दोनों तरह से कर सकते हैं, प्रिवेंटिव एक्शन के लिए भी और क्यूरेटिव एक्शन के लिए भी। यानी कि अगर आप चाहते हैं कि आपकी फसल पर रोगों का अटैक ही ना हो तो आप प्रिवेंटिव एक्शन के लिए Virofin का उपयोग करें। इसमें पहला स्प्रे बीज बुआई के 25 दिन बाद करें और पहले स्प्रे के 15 से 20 दिन के अंतराल पर आप स्प्रे करते हैं। और अगर आपकी फसल पर रोगों का अटैक हो गया है तो आप Virofin का उपयोग क्यूरेटिव एक्शन में कर सकते हैं। इसमें पहले स्प्रे के 12 से 15 दिन के अंतराल पर स्प्रे करते रहें। अब जानते हैं कि Virofin का स्प्रे करते समय इसकी कितनी मात्रा लगेगी पर एकड़। पर एकड़ 100 एम एल Virofin दवा लगेगी। आप 80 लीटर पानी में 100 एम एल Virofin मिलाकर प्रति एकड़ के हिसाब से अपनी फसल पर स्प्रे करें। ध्यान रहे, स्प्रे शाम व सुबह के समय करना है और स्प्रे करने के 24 घंटे तक आपको और कोई दवा का स्प्रे नहीं करना है। आप Virofin का उपयोग मिर्च, टमाटर, पपीता, बैंगन, भिंडी और अन्य सब्जी वर्गीय फसलों के लिए कर सकते हैं। Virofin को आप अमेजन, Flipkart और Agribegri जैसे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से मंगा सकते हैं। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा।
हमने हमारी फसल पर तीन दिन पहले दवा का स्प्रे किया था।
Virofin का
मिर्च के कुछ पौधे लीफ कर्ल वायरस और थ्रिप के अटैक से ग्रसित थे और इनकी ग्रोथ भी नहीं हो रही थी।
दवा डालने के पहले यह मिर्च का एक पौधा है जिसे आप देख सकते हैं और तीन दिन बाद इस पौधे की यह कंडीशन है और आप देख सकते हैं कि इसमें लीफ कर्ल वायरस कंट्रोल में आ गया है और फैलना बंद हो गया है। साथ ही पौधे में नई ब्रांच आ गई है।
अब जानते हैं कि मिर्च की फसल के लिए हम कौन से बीज का चुनाव करें। मिर्च के मुख्यतः दो प्रकार हैं। पहला डार्क ग्रीन, जिसका रंग डार्क ग्रीन कलर का होता है और इसका टेस्ट अत्यधिक तीखा होता है। इसके पौधे की ऊंचाई तीन से चार फीट तक जाती है और फल आठ से दस सेंटीमीटर तक लंबे होते हैं। इसकी पहली हार्वेस्टिंग पचपन से साठ दिन के अंतराल पर देखने को मिलती। डार्क ग्रीन वेराइटी के कुछ उन्नत सीड्स इस प्रकार है। पहला महिको नवतेज, दूसरा यूएस एग्री सीड्स एस डब्ल्यू एक हजार तीन, तीसरा अदवंत गोल्डन सीड्स ए के फोर्टी सेवन। मिर्च का दूसरा प्रकार है लाइट ग्रीन। इसका टेस्ट कम तीखा होता है और इसके फल की हाइट बारह से चौदह सेंटीमीटर तक जाती है। इसके कुछ उन्नत सीड्स इस प्रकार है। तीन सौ बत्तीस रानी, वी एन आर एक सौ नौ और सेमिनस की सितारा गोल्ड। अगर आपके एरिया में लाइट ग्रीन का अच्छा मार्केट है तो आप लाइट ग्रीन के बीजों का चुनाव करें और अगर डार्क ग्रीन का अच्छा मार्केट है तो आप डार्क ग्रीन वेराइटी के बीजों का चुनाव करें। अब यह चुनाव आपका है कि आपके एरिया में डार्क ग्रीन का अच्छा मार्केट है या लाइट ग्रीन का, यह आपको पता करना है और उसके अनुसार ही आप मिर्च के बीजों का चुनाव करें। जब हमारी मिर्च की फसल फ्लावरिंग की स्टेज पर आती है तब फूल झड़ने की समस्या देखने को मिलती है। फूल का झड़ने की समस्या के कई कारण हो सकते हैं। जैसे एक कारण यह हो सकता है कि आपके एरिया का वातावरण मिर्च की फसल के लिए अनुकूल नहीं है, या तो आपके एरिया का तापमान 10 डिग्री सेल्सियस से कम है या फिर सैंतीस डिग्री सेल्सियस से ज्यादा है, या फिर आपके एरिया की ह्यूमिडिटी पैंसठ परसेंट से कम है या फिर पिचासी परसेंट से ज्यादा है। इस कंडीशन में मिर्च की फसल के फूल झड़ते हैं। दूसरा कारण हो सकता है कि आपने असंतुलित मात्रा में खाद व उर्वरक दिए और सिंचाई भी या तो जरूरत से ज्यादा की है या फिर कम की। इसके अलावा रस चूसक कीटों के अटैक के कारण भी फूल झड़ते हैं और एक कारण यह भी हो सकता है कि आपकी फील्ड पर परागण करने वाले कीटों की कमी। अब तापमान को तो हम कंट्रोल नहीं कर सकते, इसलिए सही समय पर मिर्च की खेती करें, मिट्टी की जांच कराएं और उचित मात्रा में खाद, उर्वरक और सिंचाई करें। इसके अलावा परागण करने के लिए आप मिर्च की फसल के साथ में गेंदा की इंटरक्रॉपिंग कर सकते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मिर्च की फसल के साथ में गेंदे की इंटरक्रॉपिंग की है, तो आप गेंदे की इंटरक्रॉपिंग कर सकते हैं मिर्च की फसल के साथ में। इसमें ना सिर्फ आपको गेंदे की फसल से एक्स्ट्रा आमदनी मिलेगी, जबकि आपकी फील्ड पर परागण करने वाले कीटों की संख्या भी बढ़ेगी और गेंदे की फसल मिर्च की फसल पर लगने वाले कई सारे कीटों के अटैक से बचाती है। इस वीडियो में दी गई जानकारी अगर अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें। हम इस वीडियो पर पंद्रह सौ लाइक्स का टारगेट लेकर चलते हैं, तो फटाफट से लाइक करके टारगेट को कंप्लीट करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब अवश्य करें। अगर आपके मिर्च की फसल से जुड़े कोई भी सवाल है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। धन्यवाद किसान भाइयों, जय जवान जय किसान।